Hello friends, मैं आप सब लोगों का अपने एजुकेशनल चैनल पे हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है, आज हम लोग बात करने वाले हैं बिहार दरोगा एग्ज़ाम के लिए physical fitness क्या होनी चाहिए। जी हाँ फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं बिहार दरोगा एग्ज़ाम के लिए आपकी हाइट कितनी होनी चाहिए, आप अगर इस एग्ज़ाम को दे रहे हैं तो आपका चेस्ट कितना होना चाहिए, आपका वेट कितना होना चाहिए, इन सभी बातों को हम लोग समझने वाले हैं विस्तार पूर्वक। तो अगर आप लोग बिहार दरोगा एग्ज़ाम देना चाहते हैं या दे चुके हैं तो आप लोग को जो है इन physical fitness के बारे में जानकारी अवश्य ही होनी चाहिए। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें ताकि आपको ताकि आपको सारी जानकारी मिल सके। तो यहाँ पर हम लोग बात कर लें बिहार दरोगा के physical fitness के लिए, तो मैं आप लोगों को तीन मेजर्स में बताऊंगा, हाइट, उसके बाद चेस्ट, उसके बाद वेट की अगर बात कर लें तो मेल जनरल कैटेगरी और backward and extremely backward categories के लिए, यानी मेल के जितने भी कैटेगरीज हैं कैटेगरीज हैं, अगर यानी हम लोग जनरल और ईबीसी कैटेगरी की अगर हम लोग बात कर ले तो यहाँ पर आपका जो हाइट जो लिया गया है वो 165 सेंटीमीटर्स लिए गए हैं मेल कैंडिडेट के लिए, जनरल और ईबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट के लिए। और उसके बाद अगर हम लोग बात कर ले चेस्ट की, तो चेस्ट वहाँ पर आपका 81 सेंटीमीटर से लेकर के 86 सेंटीमीटर तक होना चाहिए, यानी विदाउट एक्सपेंशन आपका 81 होना चाहिए और विथ एक्सपेंड आपका जो है 86 मीटर जो है, सॉरी 86 सेंटीमीटर यहाँ पर होना चाहिए। और अगर हम लोग बात कर ले वेट के बारे में, तो यहाँ पर जो है मेल कैंडिडेट के वेट को मेज़र नहीं किया जाता है। तो यहाँ पर आपके सामने ये जनरल कैटेगरी के लिए हो गया। उसके बाद अगर हम लोग बात कर लें मेल कैंडिडेट की बात कर लें एससी और एसटी के मेल कैटेगरी के बारे में, तो यहाँ पर इसके अगर हाइट की बात करें तो 160 सेंटीमीटर इसका हाइट होता है, यहाँ पर मेज़र किया जाता है, और 79 सेंटीमीटर से लेकर के 84 सेंटीमीटर तक यहाँ पर चेस्ट जो है मेज़र किया जाता है। तो ये मेल कैंडिडेट के लिए है, एससी और एसटी कैटेगरी के लिए। उसके बाद अगर हम लोग बात कर लें फीमेल कैंडिडेट के लिए, तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर हाइट जो है 155 सेंटीमीटर्स होते हैं। चाहे फीमेल कैंडिडेट जो है किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करता है, उसका हाइट 155, 155 सेंटीमीटर होना चाहिए। और यहाँ पर ये वाला पोर्शन इनके लिए अप्लीकेबल नहीं होता है, तो यहाँ पर नॉट अप्लीकेबल है। उसके बाद यहाँ पर इनका वेट जो है 48 केजी होना चाहिए। यहाँ पर आपके 48 केजी जो है इनका मेजरमेंट रखा गया है। वहीं अगर मेल कैंडिडेट की बात कर ले तो मेल कैंडिडेट के लिए किसी भी प्रकार का वेट का कोई मेजरमेंट नहीं रखा गया है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये कंसेप्ट क्लियर हो चुका होगा या ये डाउट क्लियर हो चुका होगा। इस तरह के और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रह सकते हैं। थैंक यू वेरी मच. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। God bless you all.